कॉंग्रिस निता राहुल गांधी एक नई मुसीबत में फस सकते हैं E.D. ने उन पर एक्शन की तैयारी शुरू करती है जी हाँ, प्रवर्द निदेशाले याने E.D. चल्दी ही कॉंग्रिस द्वारा संचालित नेशनल हेराल्ड अखबार की केस में, मनी लॉन्रिक जांच की सलसले में दोगसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी को पूछताच के लिए गुला सकती है इसका इतनाकरम से परिचित एक उच्पदस्त अधिकारी ने नामना जाहिर करने की शर्थ पर बताया कि कॉंग्रिस नेता राहुल गांधी से पूछताच के एक नए दोर की शुरुआत हो सकती ही क्योंकि सेंट्रल एजेंसी इस मामले में हुई गडबड़ियों के बारे में अपनी जाच पूरा करना शाहती है नैशनल हराल केस में उन से पहले ही 751 करोल रुपे की संपत्ती कुर्प की जा चुकी है राय बरेली के सांसत राहूल गांधी से इस से पहले जून 2022 में चार बैटकों में एडी ने लगपक 40 घंटे तक यंग इंडियन ट्राइविट लिमिटेड के रोजाना के कामकाश में उनकी भूमिका के बारे में पूछ ताच की थी इस कंपनी में वह अपनी मा सुनिया गांधी के साथ बहुत संख्या खिस्तेदार हैं राहूल गांधी और उनकी मा सुनिया गांधी से वाई आई द्वारा एसोसेटेड जनरल्स लिमिटेड के अधिक रहन अखिल भारते कॉंग्रस कमेटी द्वारा AJL को दिया गया 90 करोर रुपे का कर्ज और मुंबई में एक संपत्ती से संबंधित लेंदेन के बारे में पूछ ताच की गई थी जुलाई 2022 में तीन दिनों में लगबग 11 घंटे तक सुनिया गांधी से भी इस मामले में पूछ ताच किल गई थी EDK का दिकारी ने कहा कि हम एसोसेटेड जनरल रिमिटेड की जाच पूरी करने और आरूपत्र दर्ज करने की सूच रहे हैं ताकि मामले की सुनवाई हो सके इसलिए राहूल गांधी सहित सभी जुड़े लोगों को जल्दी पूछ ताच कले बुलाया जा सकता है बहराल ये साफ नहीं है कि जाच एजिंसी ED सूनिया गांधी को भी एक बार फिर पूछ ताच कले बुलाने पर विचार कर रही है या फिर नहीं वहीं पिछले हफते राहूल गांधी ने दावा किया था कि संसत के हाली में खत्म सत्र में केंद्रिय बजट पर चर्चा के दोरान उनके चक्रव्यू भाशल के बाद ED उन पर छापा मारनी की योजना बना रही है उन्होंने कहा कि वह कि इंद्रिजांच एजिंसी का खुले दिल से इंतिजार करेंगे क्योंकि ED के अंद्रूनी सूत्रों ने उन्हें बताया है कि छापे मारी की योजना बनाय जा रही है उदर कॉंग्रेस निता अभी शेक मनू सिंग्वी का इस मामले में कहना है कि मैंने हमेशा EJL मामले में ED की भूमिका को विचित्र और अकल्पनिय माना है जहां कभी कोई संपत्ती हस्तांतुरित नहीं की गई जहां पराद की आय तो दूर धन का कोई आवगमन नहीं हो सकता और नहीं हो सकता है जहां अंतिम शेयर धारक एक गयर लाबकारी कंपनी है ये ना तो धन के आवा गमन का ना ही संपत्ति के आवा गमन का एक अजीब मामला है और इसलिए PMLA कानून अपने आप में अनुप्युकत है अगर ED राहुल गांधी को परिशान करने या कॉफी पर बोलाना चाहती है तो ये उनकी इच्छा है आपको यह यह भी बता दे कि 6 जनवरी को एच्टी की ओर से प्रकाशिक की गई एक रिपोर्ट के अनुसार ED ने नैशनल हराल मामले में कुल 988 करोल रुपे की आपराधिकाई की पहचान की है इसमें 755 करोल रुपे की रियल एस्टेट और अने संपतियां 90 करोल रुपे के शेयर और 2010-11 अरचित 142 करोल रुपे का किराया शामिल है ED ने दावा किया है कि वित्यवर्ष 2010-11 में वाई-ाई की ओर से कंपनी का अधिक रहन करने के बाद से एजेयल ने दिल्ली, मुंबई, इंदौर, पंचकुला, लखनौ और पटना में अपनी प्रमुक संपतियों से ये किराया कमाया है प्रमेट झाल प्रमेट झाल झाल